जय गुरु जी आज हम आपके लिए आक के पौधे का एक बहुत ही शक्तिशाली टोटका लेकर के आए हैं, जो कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सी परेशानियों को दूर करने में सहायक सिद्ध होगा। आक के पत्तों से, उसके फूलों से भगवान शिव का पूजन किया जाता है, उनको अर्पण किया जाता है और इससे हमको भगवान शंकर की कृपा प्राप्त होती है, जो कि हम सब जानते हैं। हमारे पुराणों में, विशेषतः शिव पुराण में इसका बहुत बार ज़िक्र है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइएगा। तो लीजिए, आइए शुरू करते हैं। इस पौधे में इतनी ताकत होती है कि ये बुरी शक्तियों, काले जादू, तंत्र मंत्र, वशीकरण, टोटकों से बचाता भी है और उनमें काम भी आता है। इसकी पत्तियाँ बरगद के पेड़ के पत्तों की तरह मोटी होती हैं, उनसे मिलती जुलती हैं। इस पौधे को आंख, आंकड़े, मदार, मंदार भी कहते हैं, पर इसकी पत्तियों को तोड़ने से जो दूध निकलता है वो जहरीला होता है, पर ये दूध बहुत सी आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में काम आता है। ये पौधा जहरीला होता है और आसपास कहीं भी खाली पड़ी ज़मीन पर अपने आप ही उग जाता है। इस तरह का होता है। अब आपको बताते हैं कि सफ़ेद आक के पौधे के क्या चमत्कारी फायदे हैं। आक का पौधा घर के मुख्य द्वार पर लगाने से घर के किसी भी सदस्य पर कोई भी तांत्रिक बाधा, ऊपरी बाधा असर नहीं करती है और उस घर में धन का भी अभाव नहीं रहता है। यह मान्यता है कि घर के मुख्य द्वार पर अगर संभवतः अपने आप ही आक का पौधा उग जाता है तो आप बड़े ही सौभाग्यशाली हैं और आपका धनवान होना निश्चित है। आक का पौधा चाहे गमले में हो या ज़मीन में, उसके नीचे शिवलिंग रख करके धूपबत्ती दिखा करके साधना करने से भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है और साधना भी शीघ्र सफल होती है और मंत्र भी जल्दी सिद्ध होते हैं। इस तरह का होता है। आक के फल से रुई निकालकर उसकी बत्ती ज्योत बनाकर उससे दीपक जला करके पूजा करने से भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है, लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, घर की नेगेटिविटी दूर होती है। और आज का सबसे चमत्कारी उपाय जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो दरिद्रता नाशक है, मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला है, सफेद आक के वृक्ष जो दो या तीन साल पुराने हो, उन वृक्ष की जड़ों में प्राकृतिक रूप से भगवान गणपति जी की आकृति बनती है। इनकी पूजा करने से घर के मंदिर में रखकर पूजा करने से सुख समृद्धि लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। आपके कार्यों में आने वाले सब विघ्न खत्म होंगे, सुख शांति आएगी। साधना करते हैं तो सफल होगी। राहु केतु का बुरा प्रभाव दूर होगा, वास्तु दोष दूर होगा, नेगेटिविटी दूर होगी। ये उपाय प्राचीन हैं और जो कि बहुत ही प्रभावशाली हैं, प्रमाणिक हैं और सटीक हैं। अगर आपको विश्वास हो तो ये उपाय आप करिए, अन्यथा ना करें, क्योंकि उस स्थिति में इनका प्रभावशाली होना मुश्किल होता है। अब आपको करना क्या है? अब आप किसी भी शुभ मुहूर्त, रवि पुष्य या गुरु पुष्य नक्षत्र जिस दिन हो, या होली, दिवाली, धनतेरस हो और उस वक्त राहु काल ना हो, ये आप किसी भी मंदिर से या किसी पंडित जी से पूछ सकते हैं। तब आक के पौधे के पास जाकर उसकी जड़ को साबुत निकाल कर लाइए। इससे एक दिन पहले पौधे के पास जाकर उस पर एक लोटा पानी चढ़ाएं और निमंत्रण देकर आएं कि हे वृक्षराज, मैं आपकी जड़ अपने शुभ कार्य हेतु लेने आऊंगा। धूपबत्ती दें, सिंदूर आदि का टीका करें। अब इसके बाद उस पौधे की जड़ को घर लाकर एक दो दिन पानी में डालकर रखिए। जब बाहर निकालेंगे तो इसकी जड़ में भगवान गणपति की आकृति दिखाई देने लगेगी। अगर जड़ पुरानी ना हो तो जड़ को कुरेद कर गणेश जी की आकृति बना सकते हैं या किसी कारीगर से जड़ की गणपति जी की आकृति बनवा सकते हैं। इन गणपति जी की आप विधिवत पूजा करें। ये गणपति जी स्वतः अपने आप ही इस पौधे की जड़ में प्रकट होते हैं। ये बहुत ही चमत्कारी उपाय है। आपको सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी, लक्ष्मी की प्राप्ति होगी, आपके कार्यों में आने वाले सब विघ्न समाप्त होंगे, सुख शांति आएगी, राहु केतु का बुरा प्रभाव भी दूर होगा और घर की नेगेटिविटी दूर होगी, वास्तु दोष भी दूर होगा। ये बहुत ही चमत्कारी उपाय है, आप करके देखिए। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय गुरु जी।